कहिए कैसे हैं आप? जिंदगी का कड़वा सच, अगर हम अपने बच्चों को अच्छा भविष्य देना चाहते हैं तो क्या करें? अगर हम अपने बच्चों को अच्छा इंसान बनाना चाहते हैं तो क्या करें? क्या करें? अपनी बात बताने से पहले ना मैं एक एक आपको इंसिडेंट सुनाना चाहती हूँ जो कल ही हुआ मेरे साथ। असल में हुआ क्या कि कल सुबह सुबह मुझे कुछ काम था मार्केट में, तो मैं स्टॉप पे खड़ी हुई थी और एक बच्चा और खड़ा हुआ था। तो स्कूल बैग टंगा हुआ था, स्कूल जाने यूनिफॉर्म में था और बिल्कुल चुप और दूर खाली सड़क को देख रहा था, बस की वेट कर रहा था। वो बच्चा बहुत चुप चुप था। तो मुझे ऐसे लगा, मैंने कहा चलो इससे बात करते हैं, होता ही है ना जैसे हमें भी स्कूल जाने के नाम से टेंशन होती थी, इसको भी हो रही होगी। तो आ, क्या शुरू करूँ बात, तो मैंने उसको पूछा बेटा आप कौन सी क्लास में पढ़ते हो? तो उसने बोला फोर्थ क्लास में। फिर चुप हो गया, फिर दूर खाली सड़क को देखने लगा। फिर मैंने कहा अब तो बड़े मज़े आ रहे होंगे, अब तो छुट्टियां आने वाली हैं बहुत सारी, क्योंकि बच्चों का इंटरेस्ट तो छुट्टियों में ही होता है ना ज़्यादा। तो कहता है छुट्टी क्या, कौन सी, कैसे? तो मैंने कहा अरे इतने सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं, अच्छा आप बताओ आपको कौन सा फेस्टिवल अच्छा लगता है। मैंने बात को आगे बढ़ाने के लिए उससे पूछा अच्छा बताओ आपको कौन सा फेस्टिवल अच्छा लगता है? तो वो कहता कोई नहीं, मुझे कोई नहीं अच्छा लगता फेस्टिवल। तो मैं हैरान हो गई क्योंकि मुझे लगा कि शायद मैंने गलत सुना है, क्योंकि ये तो पॉसिबल ही नहीं है। देखो बच्चे, छुट्टियां और फेस्टिवल ये तो बहुत एंजॉय करते हैं, जितना बच्चे एंजॉय करते हैं उतना तो शायद कोई भी नहीं करता। तो वो ऐसा कह रहा था तो मुझे समझ नहीं आया। मैंने कहा क्यों आप ऐसा क्यों कह रहे हो, आपको कोई भी फेस्टिवल क्यों नहीं अच्छा लगता? तो उसने कहा कि फेस्टिवल मुझे इसलिए नहीं अच्छा लगता, उस दिन पापा बहुत ज़्यादा पीते हैं शराब और फिर गाली गलौज करते हैं, हमें मारते हैं, पीटते हैं, इसलिए मुझे कोई फेस्टिवल नहीं अच्छा लगता। इतने में उसका ऑटो आ गया और वो ऑटो पे चला गया और मैं ना खड़ी रह गई। मैं दो मिनट तीन मिनट खड़ी रह गई कि ये क्या बोल गया। मतलब जो बच्चा जिसकी एक्साइटमेंट होनी चाहिए, जो उसकी खेलने कूदने की उम्र है, उसकी जगह उसकी जो चेहरे की स्माइल थी ना, उसकी जगह ले ली कठोरता ने, एक एक सख्ती ने। मुस्कान तो उसकी गायब ही हो गई थी, चेहरे पे स्माइल ही नहीं थी। मुझे उसको देख के ना आ, मतलब बहुत महसूस हुआ। मैंने अपने आप को कंट्रोल किया और मन ही मन मैंने बहुत गुस्सा किया उसके फादर को, मन ही मन। हालांकि मैं जानती नहीं वो बात क्या है, पर बच्चा झूठ थोड़ा ना बोलेगा। उसने देखा होगा घर में, उसने महसूस किया होगा कि फादर किस तरह से करते हैं, गाली गलौज करते हैं, मदर पे हाथ उठाते हैं और अपने भाई बहनों पे हाथ उठाते होंगे। तो जो मैं स्टार्टिंग में बात कर रही थी ना, बच्चे को अच्छा भविष्य देना है तो बच्चे को एक अच्छा इंसान बनाना है तो क्या करें? अगर पापा नशा करते हैं तो उसको छोड़ दीजिए प्लीज़।
आपके भविष्य का तो पता नहीं, बच्चे का तो गर्त में जा रहा है, नर्क में जा रहा है बच्चे का भविष्य। अभी मैं एक और एग्जांपल बताती हूँ, थोड़े दिन पहले की बात है, मैं ऐसे ही फेसबुक देख रही थी तो टाइमलाइन पे एक फ़ोटो आई, बहुत प्यारी सी लड़की, मतलब इतनी क्यूट सी थी वो, बाहर की और फॉरेनर थी वो, और वहाँ पे ना उसकी फ़ोटो देखते एकदम से मैं रुक गई कि आ, क्या लिखा हुआ है। तो उसके हाथ में एक बैनर था, एक फ़ोटो थी और एक उसके हाथ में बैनर था, उसमें लिखा था कि मेरे पापा ने कहा है कि अगर मेरी फ़ोटो को थाउजेंड लाइक्स मिल जाएंगे तो मैं स्मोकिंग छोड़ दूंगा, सिगरेट पीना छोड़ दूंगा। और मेरे देखते देखते एक कमेंट क्या आया, उसमें लिखा हुआ था कि शर्म आनी चाहिए ऐसे फादर्स को, इस तरह के काम के लिए बच्चों को ले रहे हैं। अरे खुद कंट्रोल क्यों नहीं करते, खुद पीना क्यों नहीं छोड़ते, बच्चे का सहारा किस लिए ले रहे हो, बच्चे का बहाना किस लिए बना रहे हो? ये बात बहुत महसूस हुई थी और जिसने भी वो कमेंट लिखा था बिल्कुल सही लिखा था। तो जो मैं बात कर रही थी ना कि बच्चे के अच्छे भविष्य के लिए अगर हम चाहते हैं बच्चे का अच्छा फ्यूचर हो, अच्छा इंसान कैसे बनेगा, आप बताइए मुझे, कैसे बन सकता है अच्छा इंसान? आप तो शराब पी के आ रहे हैं, टुन होके आ रहे हैं, खाना आपसे खाया नहीं जा रहा, गिरे पड़े जा रहे हैं आप, और घर आके गुस्सा उतार रहे हैं, गाली गलौज कर रहे हैं, तो आप क्या सोचते हैं बच्चा अच्छा इंसान बन जाएगा? वो क्या देख नहीं रहा, उसकी आंखें नहीं है? बहुत सेंसिटिव होता है बच्चा, बहुत सेंसिटिव होता है। अगर अच्छा इंसान बनाना है तो आपको छोड़नी पड़ेगी, आपको नशा करना छोड़ना पड़ेगा, बुरी आदतें छोड़नी पड़ेंगी। देखिए इस समय आपकी सेहत की तो बात हो ही नहीं रही, आपको जो बड़े होके और आगे जो भुगतना पड़ेगा वो तो अलग बात है, वो अलग इशू है, उस पर तो मैं आज डिस्कस ही नहीं कर रही। मैं तो बात कर रही हूँ बच्चे के भविष्य की, क्योंकि वो जो सुबह का इंसिडेंट था ना वो मुझे टच कर गया। पता नहीं कितने घरों की ये कहानी होगी, कितने लोग इस तरह से पी के आते हैं। और ये बात सिर्फ ये नहीं है कि कम जो ज़्यादा हाई फाई सोसाइटी के नहीं होते, जो नॉर्मल घरों के होते हैं ना, जो मिडिल मिडिल क्लास फैमिलीज होती है, वो भी ऐसे करते हैं। शो ऑफ के चक्कर में, दिखावे के चक्कर में लेट नाइट पार्टीज करना। अच्छा बच्चा बोलेगा पापा घर चलो, स्कूल जाना है, सुबह लेट हो रहे हैं। लेडीज़ भी अपने हस्बैंड को गुस्से में देख रही हैं, पर उनको कोई फ़र्क नहीं है, वो बैठे हुए हैं, चलो भाई दस मिनट में चलते हैं, वो दस मिनट होता है एक घंटे बाद। ये होता है, ये देखने में आता है। आप कितने भी पार्टीज में चले जाइए, क्लब्स में चले जाइए, ये चीज़ आम है। और ये चीज़ बच्चों को कितनी फील होती है जब वो देखते हैं कि ग्रुप में, जिस ग्रुप में वो बैठे ड्रिंक कर रहे हैं ना, वहाँ पे किस तरह की बातें हो रही हैं, क्या बातें हो रही हैं। बिना गाली के तो बात ही नहीं करते।
एकदम जानवर बन जाते हैं। जानवर होते हैं ना, जानवर। ये हाथ उठाना, गाली गलौज करना, ये क्या है? ये इंसान करता है? बिल्कुल नहीं करता। देखिए सीधी सी बात है, जो फादर, जो फैमिली मेंबर्स ड्रिंक करते हैं उनका असर बच्चों पे क्या पड़ता है। देखिए मैंने जो एनालाइज किया ना, दो बातें सामने आती हैं कि या तो बच्चा आपको नापसंद करेगा, नापसंद भी बल्कि बहुत बहुत ही डिसेंट वर्ड है, आपसे नफरत करेगा। अगर आप इस तरह से ड्रिंक करके आते हैं, मार पिटाई करते हैं, गाली गलौज करते हैं ना, तो बच्चा आपसे नफरत करेगा। हेट होती है ना, हेट वो करेगा। या दूसरी बात, वो क्या करेगा, वो आप जैसा बन जाएगा, क्योंकि वो देख रहा है, उसमें उसमें उत्सुकता है कि अरे वाह ये क्या चीज़ होती है, इसको पी के तो आदमी कुछ और ही बन जाता है। पहले तो वो चोरी चोरी पिएगा और फिर बना लेगा उसको अपनी आदत, और फिर वही वही सब कुछ करेगा जो उसने घर में देखा है, वही सब कुछ करेगा, बिल्कुल वही का वही करेगा। और फिर उसके नेगेटिव पॉइंट्स क्या होंगे कि उसमें हीन भावना आती जाएगी, वो अलग थलग पड़ जाएगा दोस्तों से, और वो चोरी भी करने लगेगा। बड़ी अजीब सी नेचर होती जाएगी उसकी, क्योंकि अब वो एडिक्ट हो चुका है, वो भी नशे का एडिक्ट हो चुका है। और फ़र्क इतना है कि अब वो खुल के नहीं लेता, वो डरता भी है कि भाई फादर गुस्सा ना करे या घर पे डांट ना पड़े, वो चोरी भी करता है, तो वो एक गलत इंसान बनता चला जाएगा, गलत रास्ते पे। फिर संगत इस तरह के जो उसकी अगर संगत ऐसी हो गई, उसका फ्रेंड सर्कल ऐसा हो गया, फिर तो आप सोच भी नहीं सकते कि क्या से क्या हो जाएगा। हर रोज़ हम देखते नहीं है, खबरें पढ़ते नहीं है, इसका मर्डर हो गया, इसने ऐसे कर लिया, इसने गाड़ी ऐसे चलाई, नशे में चलाई, यही सब चीज़ें होती हैं, यही बच्चे निकल के आते हैं ऐसे। तो इसके लिए अब करना क्या पड़ेगा, इसके लिए छोड़नी पड़ेगी ये जो बुरी आदत है ना, ये जो लत है नशे की, इसको छोड़ना पड़ेगा। बहुत पेरेंट्स तो लेते हैं और बच्चों को भेज देते हैं, बच्चों को दुकान पे जा सिगरेट ले आ, जा बोतल ले आ। अच्छा, बच्चे जो इस चीज़ के एडिक्ट हो गए वो तो खुशी खुशी जाएंगे, वो तो बल्कि पापा से भी पूछते हैं, पापा एक पैकेट ले आऊँ क्या, आज बॉटल ले आऊँ क्या। और जो बच्चे पसंद नहीं करते उनके लिए उस दुकान पे जाना ना किसी नर्क पे जाने के बराबर है। इतनी हेजिटेशन होती है, उनको लगता है दस लोग देख रहे हैं, पता नहीं क्या सोच रहे होंगे उनके बारे में कि ये बच्चा पीने आता है। उन लोगों को क्या पता कि किस मजबूरी में आ रहा है वो, उसको आना पड़ रहा है, वो आना नहीं चाहता यहाँ पे। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अगर वही मैं बार बार एक बात कर रही हूँ कि अच्छा भविष्य देना चाहते हैं ना बच्चे को, तो आपको ड्रिंक्स, स्मोकिंग, कोई भी नशा है ना जिससे बच्चे के ऊपर बुरा असर पड़ता है, वो छोड़ना ही पड़ेगा। बच्चे के साथ बैठिए, उसके साथ टाइम स्पेंड कीजिए, उससे अच्छी अच्छी बातें कीजिए, उसको सिखाइए, उसके रोल मॉडल बनिए ना। आप ये क्या कर रहे हैं, आप तो एक हीरो बनने की बजाय विलेन बन गए, और गंदे वाले विलेन, बहुत गंदे वाले।
आपकी जो ज़िंदगी की मूवी चल रही थी उसकी तो हैप्पी एंडिंग कभी हो ही नहीं सकती। कैसे होगी? वो बड़ा जब होगा ना बच्चा आपके साथ रहना ही नहीं चाहेगा। अगर वो आपसे हेट करता है तो वो आपके साथ रहना ही नहीं चाहेगा, वो चला जाएगा दूर, वो शक्ल भी नहीं देखना चाहेगा, इतना गंदा पापा है उसका। इस चीज़ को ना महसूस कीजिए। ये जो है ना कि ये मुझे नहीं छोड़ रही, मैंने शराब मैं नहीं पीता, ये मुझे नहीं छोड़ रही, ये बहाने बनाने छोड़ी, ऐसा कुछ नहीं है। रीज़न तो ये है कि आप छोड़ना ही नहीं चाहते, एडिक्ट हो चुके हैं आप बुरी तरह से, और आपको कोई ख्याल नहीं है। बच्चे को अच्छे स्कूल में पढ़ा रहे हैं, बच्चे को अच्छी ट्यूशन दे रहे हैं, पर आपको फिक्र नहीं है बच्चे की, वो कुछ भी करे नहीं है फिक्र। हंड्रेड परसेंट कह रही हूँ, आपको फिक्र नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा पीते हैं और घर पे आके गाली गलौज करते हैं, मार पिटाई करते हैं, तो आपको अपने बच्चे के अच्छे फ्यूचर की फिक्र ही नहीं है, हो ही नहीं सकती आपको, क्योंकि आपको पीना है बस। कोई फेस्टिवल हो तो और ज़्यादा पीना है, कोई दुखी हो तो पीना है, खुश हो तो पीना है, और कोई सरोकार नहीं। बच्चे को अगर बुक चाहिए ना सौ रुपए की, तो बुक के लिए पैसे नहीं है, शराब के लिए है। ये होता है। तो आपको इन सब से दूर रहना होगा। और अच्छे नेक काम के लिए ना कोई दिन की इंतजार नहीं होती। ये ये जो इस समय का जो पल है ना, ये बेस्ट है। आप मन में कर लीजिए, आप बहुत अच्छे बच्चों के पापा हैं, आप मन में डिसाइड कर लीजिए कि मैंने नहीं पीनी कुछ भी, कुछ भी। आप अपने आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आप सोच सकते हैं, क्योंकि आप बच्चे के भविष्य के बारे में सोच रहे हैं तो आप अच्छे इंसान हैं। आप अगर सोच सकते हैं तो आप कर भी सकते हैं, आप कर भी सकते हैं। वाकई में बहुत महसूस हुआ था, उस बच्चे की शक्ल ना अभी भी आंखों में है, उसके चेहरे की स्माइल ही नहीं थी, उसका जो एक एक कठोरता, एक हार्डनेस होती है ना चेहरे पे, वो आ गई थी। मतलब सोच के ही ना आ, मेरे पास तो वर्ड्स भी नहीं है कि मैं उस बच्चे की फीलिंग कैसे एक्सप्रेस करूं। तो यही सब आज एक्चुअली मैंने कुछ और बोलना था, पर उस बच्चे को देख के ना मेरा आ, मेरी सोच बिल्कुल बदल गई। और मेरी रिक्वेस्ट है सीरियसली, एक फैमिली, अच्छी फैमिली बनी है आप, मतलब लेडीज़ भी कितनी इस बात को लेके टेंशन में रहती हैं, बच्चे भाई बहन कितना रहते हैं, उनको डर ही रहता है रात को पापा दस बजे आ रहे हैं तो पता नहीं किस हालत में आएंगे, कौन लोग लेके आएंगे, मतलब ये रूटीन हो जाती है, बहुत बुरा लगता है। वैसे आप बताइए, आप क्या सोचते हैं इस बारे में, आपके क्या विचार हैं? आप कमेंट्स के माध्यम से अपने विचार ज़रूर बताइएगा, ज़रूर सोचिएगा इस बारे में। कल फिर मिलूंगी, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद, और नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। बाय।